टेक्नोलॉजिस्ट कहते हैं, उनके पास तमाम तर एडमिनिस्ट्रेशन की कंप्यूटर से मुतालिक, उसको ऑपरेटिंग से लेकर हैंडलिंग से लेकर इशू रिजॉल्विंग से लेकर तमाम तर चीज़ें टेक्निकली वो देखता है, ब्रीफली उसको आप लोगों के सामने भी लेकर से मुतालिक जॉब्स भी आती हैं, कंप्यूटर से रेलिवेंट जॉब्स भी आती हैं, तो आप लोग लिस्ट में देख सकते हैं। आप लोग इनमें से कोई भी करियर। अच्छा, उसके अलावा आप लोग देख सकते हैं कि जैसे कि आप लोग टेक्निकल सपोर्ट एनालिस्ट बन हो तो वो बेस्ट है के लिए। अगर आप लोगों ने इसके अलावा ए लेवल्स भी किया है तो इन रेलिवेंट सब्जेक्ट करें। उसके अलावा आप लोग F S C pre engineering करके भी इस डिग्री को कर सकते हैं। तो ये है एलिजिबिलिटी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज जिस डिग्री के हवाले से मैं बात करूंगी उसका नाम है BSIT। IT stands for information technology. एक इमर्जिंग डिग्री है पाकिस्तान की, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है इसको करते हैं और जैसे कि हम सबको पता है कि कंप्यूटर्स अब कितनी इंपॉर्टेंस रखते हैं। Not only computers, mobile phones भी, लैपटॉप्स भी, जितनी भी टेक्निकल चीज़ें हैं वो अब पाकिस्तान में भी उतनी ही वर्थ रखती हैं। एक टाइम था जब हम सोचते थे कि शायद जापान में ये सब चीज़ें होंगी या यहाँ इस मुल्क में होंगी, पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी पता नहीं कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी। तो जैसे ही आना स्टार्ट हो गई तो इसमें अवेयरनेस भी आना शुरू हो गई लोगों में और इसके मुतालिक बहुत सारी डिग्रीज़ भी आना शुरू हो गई जो हज़ारों की तादाद में जो है बच्चे इसको करते भी हैं और इसमें स्कोप भी अच्छा है, एक अच्छा फ्यूचर भी है। और जो आईटी करते हैं स्टूडेंट्स वो मतलब थोड़े से हट के होते हैं, मतलब उन उनको टेक्निकल चीज़ें रिजॉल्व करने आती हैं, कंप्यूटर ऑपरेट वगैरह करना आता है, तो इसीलिए भी उनके पास करियर ऑप्शंस ज़्यादा भी होती हैं। अच्छा, तो बेसिकली इस डिग्री का पर्पस क्या है, एम क्या है, मैं तमाम तो चीज़ें आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अच्छा, अब BSIT जो है वो फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम है, ठीक है। जैसे कि बैचलर्स के तमाम तो डिग्री प्रोग्राम प्रॉबेबली फोर इयर्स की ही होते हैं, तो ये भी फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम है जिसके अंदर हम लोग ऑपरेटिंग, कंप्यूटर को ऑपरेटिंग, मैनेज, एडमिनिस्ट्रेशन, इस तरीके की चीज़ें जो है, हैंडलिंग, इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो स्टडी करेंगे। आ, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी को भी हम लोग जानेंगे, उसके बारे में भी रिसर्च करेंगे, स्टडी करेंगे, ताकि हम लोग जो है फ्यूचर में एक अच्छा स्कोप गेन कर सकें। और बेसिकली इन्फो जो आईटी टेक्नोलॉजीज़ होते हैं जिसको हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजिस्ट कहते हैं, उनके पास तमाम तर एडमिनिस्ट्रेशन की कंप्यूटर से मुतालिक, उसको ऑपरेटिंग से लेकर हैंडलिंग से लेकर इशू रिजॉल्विंग से लेकर तमाम तर चीज़ें टेक्निकली वो देखता है, ब्रीफली उसको आप लोगों के सामने भी लेकर आता है, आपके इश्यूज़ को भी रिजॉल्व करता है। तो एक आईटी टेक्नीशियन भी हर जगह पे उसकी डिमांड है, हर जगह पे उसको उसकी ज़रूरत होती है हर कंपनी में, क्योंकि हम लोग अपना डाटा जो है अब कंप्यूटर्स में रखते हैं। हम पेपर पेन पे वो दौर जो है वो अब ख़त्म होता नज़र आ रहा है। पेपर पेन पे नहीं लिखते या किसी के किसी को राज़ नहीं बताते। हम लोग अपने जितना भी डाटा है, जितनी भी चीज़ें हैं, वो हम लोग अपने कंप्यूटर्स में सेव रखते हैं। और आईटी टेक्नीशियंस बेसिकली आपके जितना भी कंप्यूटर से रेलिवेंट काम है, ठीक है, ऑपरेटिंग से लेकर मैनेजिंग से लेकर एडमिनिस्ट्रेशन से लेकर तमाम तो चीज़ें एक आईटी टेक्नीशियन ही डील करता है। अच्छा, अगर आप बात यह है कि अगर आप लोग अब बीएस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कर लेते हैं तो आपके पास क्या स्कोप है फ्यूचर में, जॉब्स अपॉर्चुनिटी क्या आप लोगों को मिल सकती हैं? तो ये आप लोगों के सामने लिस्ट है, आप लोग देख सकते हैं। जैसे कि आप लोग आईटी टेक्नीशियन बन सकते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटिंग एनालिस्ट बन सकते हैं, नेटवर्किंग एनालिस्ट बन सकते हैं या नेटवर्क ऑपरेटिंग एनालिस्ट जिसको कहते हैं वो बन सकते हैं। उसके अलावा भी आप लोगों के पास सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर से मुतालिक जॉब्स भी आती हैं, कंप्यूटर से रेलिवेंट जॉब्स भी आती हैं, तो आप लोग लिस्ट में देख सकते हैं। आप लोग इनमें से कोई भी करियर। अच्छा, उसके अलावा आप लोग देख सकते हैं कि जैसे कि आप लोग टेक्निकल सपोर्ट एनालिस्ट बन सकते हैं, कम्युनिकेशन एनालिस्ट बन सकते हैं, वेब होस्टिंग कर सकते हैं, वेब डेवलपर्स भी इस तरह के अगर आप लोगों को स्किल आ जाए उसके साथ साथ तो वो भी करियर आप लोग चूज़ कर सकते हैं। तो ये जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो कि आप लोग अवेल कर सकते हैं। अब पाकिस्तान में कौन कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं <clears throat> जो कि इस डिग्री को करवाती हैं, क्योंकि ये एक इमर्जिंग डिग्री है और बहुत इसकी मतलब स्टूडेंट्स जो है रिक्वायरमेंट भी रखते हैं कि हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन भी होनी चाहिए और इसकी इन एडमिशन्स के रेलेवेंट भी तमाम तर चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। तो पाकिस्तान की ऑलमोस्ट काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बीएस करवाती हैं। लिस्ट आप लोगों के सामने है, आप लोग देख सकते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब है, कॉमसेट्स है, इसके अलावा लम्स में भी करवाई जाती है, यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा है, जीसीयू है, बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं। Similarly in KPK and in Sindh भी, सिंध के इलाके में भी यूनिवर्सिटी ऑफ कराची है और भी बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं। केपीके में भी छः सात अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं। आप लोगों ने अपने एरिया के अकॉर्डिंग जो है वहाँ एडमिशन लेना है और जो भी आपको सूटेबल हो वहाँ एडमिशन लेके आप लोगों ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की डिग्री हासिल करनी है। अब ड्यूरेशन की बात करें तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम है जिसके टोटल आठ सेमेस्टर है और ईच सेमेस्टर जो है वो सिक्स मंथ्स का है, which will complete your sixteen years of education. Eligibility criteria पे आएँ तो ऑब्वियसली इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है तो अगर आप लोगों ने आईसीएस किया है तो आप लोगों को फ़ायदा है। कंप्यूटर साइंसेस जैसे हम इसमें सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे तो आईसीएस जो है वो बेस है। आईसीएस इन Economics कर लें, आईसीएस इन स्टैट्स कर लें, आईसीएस इन फिजिक्स कर लें, it's up to you, but computer sciences पढ़ा हो तो वो बेस्ट है। के लिए अगर आप लोगों ने इसके अलावा ए लेवल्स भी किया है तो इन अ रेलिवेंट सब्जेक्ट करें। उसके अलावा आप लोग एफएससी प्री इंजीनियरिंग करके भी इस डिग्री को कर सकते हैं। तो ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करें, जैसे मैंने आप लोगों को ऊपर यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट बताई है, आप लोगों ने स्क्रीन पे भी देखी है, तो फ़ीस इसकी अगर आप लोग किसी Government University से करते हैं तो वहाँ पे मुनासिब होती है।
बाईस हज़ार से चालीस हज़ार आपको पर सेमेस्टर के हिसाब से कॉस्ट करता है और कुछ यूनिवर्सिटी का उससे कम भी है। PUCIT एक बहुत नाम रखने वाली यूनिवर्सिटी है। पंजाब यूनिवर्सिटी का जो IT campus है वो ओल्ड लाहौर में, वहाँ से ये सस्ती होती है, बाईस हज़ार भी नहीं होता। अगर आप लोगों का रेगुलर पे एडमिशन होता है, रेप्लिका में नहीं होता, मॉर्निंग में होता है, तो आप लोगों को अट्ठारह हज़ार, पंद्रह हज़ार से भी फीसेस आप लोगों को कॉस्ट करती है, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता। प्राइवेट ऑब्वियसली एक्सपेंसिव है, वो नब्बे हज़ार, वन लाख, वन लाख प्लस भी आप लोगों से डिमांड करती हैं। बी एन यू, लम्स, इस तरह की यूनिवर्सिटीज़ बहुत एक्सपेंसिव होती हैं। तो आप लोगों के मेरिट पर डिपेंड करता है। PUCIT का मेरिट थोड़ा ज़्यादा है, मैं आप लोगों को बताती हूँ। मेरिट पे हम आए ही गए हैं, तो मेरिट की अगर हम बात करें तो Government University का मेरिट ऑब्वियसली ज़्यादा है। PUCIT में आपका एक टेस्ट लिया जाता है, वो टेस्ट आप लोगों ने क्लियर करना होता है IT के लिए भी और उससे रेलिवेंट डिग्रीज़ के लिए भी। उसके अलावा आप लोगों का मेरिट जो है वो 75% से अबव होना चाहिए, तो ही आप लोग एलिजिबल होंगे। Otherwise you will not be eligible to take admission in B S information and technology. और इसके अलावा प्राइवेट में अगर आप जाना चाहते हैं तो जिसकी फ़ीसेस मैंने आप लोगों को ऑलरेडी डिस्कस की है, आप लोग देख सकते हैं कि वो उसकी फ़ीसेस एक्सपेंसिव हैं तो उसका मेरिट कम है, तो वो 50% मेरिट रिक्वायर्ड करता है। और इसके साथ साथ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ का भी अपना टेस्ट होता है, काफ़ियों को अपने हिसाब से वो एडमिशन देते हैं, तो वो आप लोगों पर डिपेंड करता है which university you want to choose और उसके अकॉर्डिंग आप लोग वहाँ एडमिशन ले सकते हैं। अच्छा, उसके बाद हम जंप करते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सब्जेक्ट्स पे। किसके सब्जेक्ट्स क्या हैं, हम लोग इसके अंदर क्या स्टडी करेंगे, क्योंकि जैसे कि मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि आधा इंटरेस्ट जो है हम लोगों का सब्जेक्ट्स पढ़ के ही डेवलप हो जाता है। और अगर हमें इंटरेस्ट लूज़ भी करना हो, मतलब हमें नहीं, तो हम सब्जेक्ट सबसे पहले देखते हैं कि इसके सब्जेक्ट्स ईजी भी हैं या नहीं, हम कर भी सकते हैं या नहीं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लिस्ट आप लोगों के सामने है, आप लोग देख तो लिस्ट आप लोगों के सामने है, आप लोग तसल्ली से इसको देख सकते हैं। कुछ के नाम मैं आप लोगों को लेती हूँ, जैसे आप लोग इसमें प्रोग्रामिंग पढ़ते हैं, नेटवर्किंग सिक्योरिटी का सब्जेक्ट पढ़ते हैं, कम्युनिकेशन सिक्योरिटी का एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं, उसके अलावा डाटाबेस लैंग्वेजेस का सब्जेक्ट पढ़ते हैं, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग का एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं, और इस तरह कैलकुलस वगैरह भी इसके अंदर आप लोग स्टडी करते हैं। तो ये बेसिकली आईसीएस के रेलेवेंट सब्जेक्ट्स होते हैं, तो ये आप लोगों ने पढ़ने होते हैं। उसके अलावा और भी सब्जेक्ट्स हैं जो कि आप लोग देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, और आप लोगों का अगर इंटरेस्ट डेवलप होता है तो आप लोग इस डिग्री को ज़रूर करें। और पाकिस्तान की अच्छी यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट भी मैंने आप लोगों के साथ ऊपर शेयर की हुई है, आप लोग बैक पे जाके दोबारा देख सकते हैं। तो ये है एक ब्रीफ सी डिस्क्रिप्शन जो कि मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए ताकि आप लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। और अगर आप लोगों ने यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स के बारे में नॉलेज रखना है और जानना है कि उनका क्या क्राइटेरिया है, तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो है वो मेंशन कर दूंगी, जहां से आप लोगों को तमाम तर एडमिशन से मुतालिक इन्फॉर्मेशन जो है वो आराम से मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं दोबारा आऊँगी एक और यूज़फुल सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।